इन सभी निर्देशांक युग्मों पर ध्यान दीजिए। इनमें से कौन से युग्म आलेखित यानी कि ग्राफ्ट नहीं है? आइए सबसे पहले तीन कॉमा ऋणात्मक दो को देखते हैं। हम इस आलेख को देखकर कह सकते हैं कि ये युग्म आलेखित नहीं किया गया है और आप देख सकते हैं कि बाकी सभी युग्म इस आलेख में मौजूद हैं। चार कॉमा ऋणात्मक आठ यहाँ है, ऋणात्मक आठ कॉमा तीन यहाँ है, चार कॉमा छह यहाँ है और ऋणात्मक एक कॉमा शून्य यहाँ है। चलिए इसी प्रकार के एक दो उदाहरण और देखते हैं। क्या ऋणात्मक पांच कॉमा शून्य इस आलेख पर है? हाँ, हम देख सकते हैं कि ये भी इस आलेख पर मौजूद है। यहाँ पर ऋणात्मक चार कॉमा पांच होना चाहिए, तो ये जोड़ी इस आलेख पर नहीं है, तो हम ऋणात्मक चार कॉमा पांच को चुन लेते हैं। आइए एक और उदाहरण करते हैं। सबसे पहले ऋणात्मक आठ कॉमा चार को देखते हैं और हम तुरंत देख सकते हैं कि ये इस आलेख पर मौजूद नहीं है। हम इसे चुन लेते हैं और इस प्रकार हमने इस उदाहरण को हल कर लिया है।